परिचय, विद्यार्थी गणों, इन दो समुच्चियों को देखें. इन दो समुच्चियों के बारे में आप क्या कह सकते हैं? ये दोनों सम समुच्चे हैं. बहुत अच्छा, ए तथा भी सम समुच्चे हैं. अब यदि हम इस सम समुच्चे को यानि सी को लेते हैं, तो हम इ समुच्चे C, समुच्चे B, तथा समुच्चे A का उप समुच्चे है. सर, एक उप समुच्चे क्या है? आओ, मैं तुम्हें बताता हूँ. उद्देश इस पार्ट के अंद में आप निम्रि करने में सक्षम हो जाएंगे. उप समुच्ची की व्याख्या करना, घात समुच्ची को परिभाशित करना, सार्वत्रिक या सार्व समुच्ची को जानना, वेन आरे की व्याख्या करना, समुच्चियों पर संक्रियाएं लिखना. उप समुच्चे जब हम एक समुच्च को परिभाशित करते हैं तब यदी हम उस समुच्च के हिस्से को लें तो हम उसकी रचना कर सकते हैं जो एक उप समुच्च कहलाता है अताहा उधारन के लिए हमारे पास समुच्चे एक, दो, तीन, चार, पांच है इसका एक उप समुच्चे एक, दो, तीन है एक दूसरा उप समुच्चे तीन, चार है अथवा और भी एक उप समुच्चे एक है हाला कि एक छे एक उपसमुच्य नहीं है चुनकि इसमें एक अवियव छे समलित है जो इसके मोल समुच्य में नहीं है सामाने रूप में B का एक उपसमुच्य A है यदी और केवल यदी A का प्रत्य अवियव B में हो अन्य परिभाशाएं A, B का एक उपसमुच्य है अत्वा इसमें समलित है इसको इस प्रतीक द्वारा निरुपित किया जाता है B, एक अधी समुच्य है अत्वा A के अवियव इसमें समलित है इसको इस प्रतीक द्वारा निरुपित किया जाता है यदि A, B का एक उपसमुच्च है, तथा B में वे अवियफ सम्मिलित हैं, जो A में नहीं है, तब A, B का एक उचित उपसमुच्च है, तो इस संबंध को निर्दिष्ट करने के लिए हम इस प्रतीक का उप्योग करते हैं यदि A, B का उपसमुच्च नहीं है, तो हम उस संबंध को निर्दिष्ट करने के लिए इस तरह से इसे लिखते हैं यदि समुच्च A में केवल एक ही अवियफ है, तो हम उसे एक एकल समुच्च कहते हैं, इस प्रकार A, एक एकल समुच्च है अब इन प्रतीकों को देखे, पहले का मतलब ताथ पर है, तथा दूसरे का मतलब यदि और केवल यदि है आर के उप समुच्च के रूप में अंतराल एक वास्तविक अंतराल एक ऐसे गुणों वाला वास्तविक संख्याओं का एक समुच्च है, जहां समुच्च में दो संख्याओं के बीच की संख्या भी समुच्च में संबलित होती है उधारन के लिए सभी संख्याओं एक्स अंतराल शुन्ने चोटा या पराबर एक से को संतुष्ट करने वाला समुच्च है जिसमें शुन्ने और एक समेत उनके बीच की सभी संख्याओं संबलित है माना की A, B, R के अंतरगत आते हैं तथा A, B से चोटा है तब वास्तविक संख्याओं का समुच्च य इस तरह है कि A चोटा है Y से Y चोटा है B से जिसे विवरित यानी खुला अंतराल कहा जाता है तथा A, B से निरूपित किया जाता है A और B को छोड़कर A और B के बीच के सभी बिंदू विवरित अंतराल A, B के अंतरगत आते हैं समुच्च यानी बंद अंतराल को इस प्रतीक द्वारा निरूपित किया जाता है संब्रित यानि बंद अंत्राल एक ऐसा अंत्राल है जिसमें अंतिबिंदू भी संब्रित होते हैं घात समुच्चे यदि हमारे पास एक समुच्चे A, B, C है तब इसका एक उप समुच्चे A या B अथवा A, C इत्यादी हो सकते हैं तथा A, B, C भी A, B, C का एक उप समुच्चे है तथा रिक्त समुच्च भी A, B, C का एक उप समुच्चे है पियस पराबर A, B, C, A, B, A, C, B, C, A, B, C यदि मूल समुच्च में N सदस्चे हैं तब घात समुच्च में दो की घात N सदस्चे होंगे उधारण समुच्चे A, B, C में तीन सदसे हैं A, B तधा C अता घात समुच्च में दो की घात तीन बराबर आठ होने जाहिए जो की हैं सार्व समुच्चे परिभाशा समुच्चे जिसमें विचारा धीन समस्या में समलित सभी अवियव अथवा वस्तुएं समलित होती हैं सार्वत्रिक या सार्व समुच्च कहलाता है अन्ने सभी समुच्चे सार्वत्रिक की या सार्व समुच्च के उप समुच्चे हैं सार्व समुच्य को प्रायह यू से तथा उसके सभी उप समुच्यों को अक्षर A, B, C इत्यादी द्वारा प्रदशित किया जाता है सार्व समुच्य का उधारण सभी पूरांकों के समच्चियों के लिए सार्वत्रिक समच्चे परिमे संख्याओं का समच्चे हो सकता है वेन आरेक वेन आरेक या समच्च आरेक एक आरेक है जो की एक परिमित संख्याओं के समच्चियों के बीच सभी संभावी तार्किक संबंधों को दिखाता है वर्ष 1880 के आसपास वेन आरेक की कलपना जौन वेन द्वारा की गई थी एक वेन आरेक को एक समतल में खींचे एक सरल बंदवक्रों के संग्रह से बनाया जाता है वेन आरेक के द्रिश्टांत एक वेन आरेक खींचने के लिए सबसे पहले एक आयत खींचते हैं जो आपका सारवत्रिक कहलाता है वेन आरेक के संदर्भ में सारवत्रिक सब कुछ नहीं होता है किन्तु वह सब कुछ होता है जिसके अंतरगत आप अभी काम कर रहे हैं आईए निमनलिकित वस्तुओं की सूची तयार करते हैं चचूंदर, हंस, रैबिड सकंक, गीज, कीडे, खोडे, एडमिन्टसोरस, प्लेटिपस और एक मोटी बिली हम अपने सार्वित्रिक को पशू बुलाएंगे आईए हम चीजों को उनके छोटे होने, रोएं, अत्वा, बत्तक चंचू के अनुसार उन्हें वर्गी करेद करते हैं हमारे वर्गी करण को दर्शाने के लिए हम व्रिध्ध खींशते हैं अब हम आरेक में अवियफ डालेंगे या व्रिध्धी करेंगे चचूंदर, रैबिट इसकंक तथा मेरी बिली सभी छोटे वा रोहदार हैं हंस, गीज तथा एडबिन्टो सोरस सभी बत्तक चंचू हैं केडे छोटे हैं मगर रोहदार नहीं हैं और घोडे रोहदार हैं, लेकिन छोटे नहीं हैं और नहीं बत्तक चंचू हैं, हाला कि वे पशू हैं वे हमारे सारवत्रिक समुच्च के भीतर फिट होते हैं लेकिन व्रिध्धी के बाहर समुच्यों पर संक्रियाएं सम्मिलन या संग सम्मिलन दो समुच्यों ए तथा बी का समुच्च है जिसमें वे अव्यव होते हैं जो ए के अव्यव हैं या बी के अव्यव हैं ए सम्मिलन बी को इस तरह लिखा जाता है यदि ए बराबर तीन चार चै तथा बी बराबर एक दो तीन पांच चै तब A सम्मिलन B बराबर 1, 2, 3, 4, 5 है उधारन यदि A अभाज संख्याओं का समुझ है तथा B सम संख्याओं का समुझ है तब A सम्मिलन B बराबर X इस तरह है कि X सम है अथवा X अभाज है यदि A बराबर X इस तरह है कि X 5 से बड़ा है तथा B बराबर X इस तरह है कि X 3 से छोटा है तब A सम्मिलन B बराबर X इस तरह है कि X 3 से छोटा है या X 5 से बड़ा है वेन आरेक, सम्मिलन या संग एको लाल रंग के वृत से तथा बी को नीले रंग के वृत से प्रदशित किया जाता है। सम्मिलन में लाल या नीले या पीले रंग के सभी बिंदू सम्मिलित होते हैं। सम्मिलन की संक्रियाओं के कुछ गुण सम्मिलन एक क्रम विनिमे संक्रिया है ए सम्मिलन बी बराबर बी सम्मिलन ए सम्मिलन एक सहचर संक्रिया है ए सम्मिलन बी सम्मिलन सी बराबर ए सम्मिलन बी सम्मिलन सी तस्समग अवियफ का नियम फाई सम्मिलन की अन्यनता है ए सम्मिलन फाई बराबर ए क्या आप जानते हैं? घात समुच्चे दूइपद प्रमे से समबंदित हैं. N अव्यवों वाले एक समुच्च के घात, समुच्च में के अव्यवों वाले, समुच्चियों की संख्या NCK का एक संयोजन होगी जिसे दूइपद गुडांक भी कहा जाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं एक समुच्चे A को एक समुच्चे B का उप समुच्चे कहा जाता है यदि A का प्रतेक अव्यव B का भी अव्यव हो अंदराल आर के उप समुच्चे है एक समुच्च A का एक घाट समुच्चे A के सभी उप समुच्चियों का संख्रे है इसे P A दोहरा प्रदशित किया जाता है विचारा धीन समस्या में समलित सभी अव्यवों अथवा वस्तूओं के समुच्च को सार्वत्रीक या सार्व समुच्च कहा जाता है वेन आरेक अथवा समुच आरे वो आरेक है जो समुच्यों के एक परिमित संग्रह के बीद सभी संभावी तारकिक संबंधों को दिखाता है दो समुच्यों A और B का समिलन उन सभी अव्यवों का समुच्य है जो या तो A में हैं अथवा B में हैं झाल झाल